ये पाली ज़िले का रायपुर फोर्ट है। रायपुर मारवाड़ रियासत का एक महत्वपूर्ण ठिकाना था, जो जोधपुर के शासक राव सूजा जी के तीसरे पुत्र ऊदाजी के वंशजों के अधिकार में है। ऊदाजी के वंशज udawat rathore कहलाते हैं। उदावतों के पास जेतारण का राज्य था, पर विक्रम संवत 1642 में राव कल्याण सिंह जी उदावत को रायपुर का पट्टा मिला तो उन्होंने यहाँ पर यह गढ़ बनवाकर इसे अपनी राजधानी बनाया। रायपुर गांव और गढ़ में प्रवेश करने के लिए सबसे पहले यह कल्याण पोल पार करना पड़ता है। इसके आगे चौक है जिसमें एक और सिंह पोल नजर आता है और उसके साथ ही बना है सूरज पोल द्वार। सूरज पोल से गांव में प्रवेश किया जाता है और सिंह पोल इस गढ़ का मुख्य प्रवेश द्वार है।
तो ये देखिए रायपुर गढ़ की का ये पहली सुरक्षा दीवार है, ये कल्याण सिंह जी ने ये पोल बनाई थी। और यहाँ भी ये जो गेट है इसके अंदर ये नुकीली कीलें लगी हुई है ताकि हाथी वगैरह की टक्कर से ये टूटे नहीं। चलिए हम आगे दिखाते हैं आपको।
ये सूरजपोल या इसके सूरजपोल का चौक है, इसको सूरजपोल, जो इसको सूरजपोल से ये आप ये सेकंड ये दरवाजा
सूरज पोल के बाद में ये जो चौक है, ये उसका चौक। अच्छा, सेकंड ये दरवाजा होने वाला हो गया। तो आप ये बताइए यहाँ पे क्या जो बता रहे थे ना
और यहाँ सारे अपने राज के मतलब जो गांव सही रेल मतलब सारे आयोजन या इस चौक के अंदर जहाँ यहाँ पे हुआ करता।
पहले हुआ करते थे अच्छे से। और ये जो पोल है ये
ये सिंह पोल जहाँ अंदर अपने सिंह पोल, ये कल्याण पोल, ये सूरज पोल और ये जो मेन है अंदर का वो सिंह पोल,
ये अच्छा ये है सूरज पोल।
सूरज पोल।
तो ये क्या इस सूरज पोल के पीछे ये अलग गढ़ है?
ये फिर गांव की अपने सारा आबादी और बस्ती जहाँ राजा साहब ने पूरे इनके द्वारा ही बसाई गई थी रायपुर नगर, या सब
हाँ हाँ हाँ। तो मतलब ये जो सूरज पोल है ये एक तरह से गांव की सुरक्षा की पोल होगी।
सुरक्षा की पोल
मतलब उधर वाले जो सिंह पोल है आपकी वो तो किले की सुरक्षा होगी, और ये फिर गांव की सुरक्षा के लिए ये पोल होगी।
होगा, सुरक्षा के लिए।
ये बंद कर दो तो फिर गांव बंद हो गया आगे दिन। और ये ऊपर जो महल है ये इनका कनेक्शन।
इसमें यहाँ पे जो जजमेंट हो गए थे यहाँ पे जज साहब रहते थे ठिकाने के, राजा साहब के साथ जज साहब, तो जज साहब का रेजिडेंस था और उनका पूरा स्टाफ वगैरह यहाँ पे।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा, ये पहले ये सारा ये कोर्ट था यहाँ का, कोर्ट था यहाँ, जज जजमेंट वगैरह सब यहाँ।
कोर्ट जजमेंट तो अंदर वो दरीखाने में राजा साहब से वो होता था और सारे ये निर्णय वगैरह या सारा जो टाइपिस्ट रजिस्टर उन जमाने में
हाँ ऑफिस कोर्ट का जमाने का। ये सिंह पोल है। और ओम प्रकाश जी फिर आगे हमें दिखाइए कि आगे क्या है, आइए। अच्छा ए अटे कहीं हो मतलब फौजदार है कितनी बारी?
ये फौजदारों के जो कमांडिंग ऑफिसर रहते थे वो उनका रेजिडिंग ऑफिसर और इनकी जो बटालियन वो उधर उनके रहती थी और यहाँ से
हाँ वहाँ रहते थे। यहाँ मतलब जो फौजदार उनका जो सेनापति होता था, जो प्रधान प्रधान होता था मतलब गार्ड सेना का, वो यहाँ यहाँ पे रहते थे।
सेनापति वो यहीं से सारे जी हुक्म हुक्म।
ये क्या है?
ये भी मतलब गोपाल जी का मंदिर।
ये शिव पोल के जस्ट सामने ये आ गया, फिर गोपाल जी का एक मंदिर आ गया, एक वो बाहर है, ये अंदर के भी अंदर के अंदर ही जो रानियाँ वगैरह थी यहाँ की, वो उनको बाहर नहीं जाना पड़े।
अंदर हाँ इनकी पूजा कुंज बिहारी जी का और ये इनका कुंज बिहारी जी का मंदिर।
कुंज बिहारी जी का भी इसी इसी के अंदर मंदिर है। अच्छा ये पोल,
ये भी सिंह पोल के, ये मेन सिंह पोल है और द्वितीय सिंह पोल यहाँ से फिर इनका
हाँ हाँ हाँ। अच्छा ये यहाँ ये जो टर्न दिया गया है ये सुरक्षा के हिसाब से कि भाई सेना सीधी कोई भी दुश्मन आए तो सीधा सीधा नहीं आए।
सुरक्षा के दृष्टिकोण से पहले अटैक नहीं करे, उनके आक्रमण आक्रमण वगैरह नहीं करे।
हाँ ये कल्याण भवन लिखा हुआ है तो ये क्या?
ये rao kalyansingh जी जिन्होंने रायपुर की स्थापना की थी पंद्रह सौ छिहत्तर में,
अच्छा अच्छा, तो ये उन्होंने सबसे पहले अपने रहने के लिए ये बनाया था, ये पोल, और ये यहाँ पे रहते,
ये ये पोल और ये महल ये उन्होंने बनाया।
ये वहाँ रहते थे। और ये फिर जैसे मोती महल,
फिर ये मोती महल कुंवर पदों का महल, कुंवर के लिए इनके जो जो भी रहते थे कौनानी वगैरह, तो उनके लिए ये सारा पूरा ऊपर,
मतलब राजा यहाँ रहते थे और फिर राजकुमार और कुंवरानियाँ जो उनकी होती कुंवर पद पे जो थे उनके लिए होता था, है।
हाँ उनके लिए राजमहल ऊपर, हाँ जी
तो ये ऊपर जो ऊपर दिखाना महल, ये सारे ये कुंवरों के महल थे। और ये यहाँ जब राजा साहब ने जब बसाया, जब अपने रहने के लिए ये बनाया था, मतलब इतना लंबा चौड़ा कोई नहीं था।
बस जी। हाँ नहीं वो गार्डन वगैरह बगीचे वगैरह सारी,
हाँ यह बगीचे जब जगह हो गई और बस रहने के लिए ये अपना इतना ही बनाया था। अच्छा ये क्या रसोड़ा मतलब अभी वर्तमान में है या ये पुराने ज़माने का था?
हाँ नहीं पुराने ज़माने से ही है और वर्तमान पुराने ज़माने से ही है पूरा।
अच्छा पुराने ज़माने में ये किचन थी, रसोड़ा है। तो आइए देखते हैं। तो ये देखिए पुराने ज़माने का आपको रसोड़ा दिखाते हैं, आइए। तो ये रसोड़ा है मतलब है, तो इसमें खाना बनता था या या खिलाया जाता था?
हुक्म नहीं खाना बनाया जाता था। और यहाँ से राजा साहब की एक मतलब या नौ कोटी के अंदर रायपुर ठाकुर साहब की एक बहुत बड़ी खासियत थी कि यहाँ से इनका इंस्ट्रक्शन था कि गांव के अंदर डेली यहाँ से, और देने के समय उनको देखा नहीं जाता था, सर पीछे रख के कौन अतिथि ले जा रहा है उसको राजा साहब का ये था कभी भी कोई कितना ले जा रहा है या कि उसको देना देखना नहीं है।
मतलब गांव का कोई भी आए, प्रजा कोई भी प्रजा आए,
एक जैसे विक्रमादित्य के समय से मतलब और सेकेंडरी मारवाड़ रा, अपने राज मतलब इसमें है कुल में रायपुर राजघराने के एक ठाकुर साहब ऐसे थे जो दानवीर वगैरह इसमें मतलब इनकी बहुत ही
क्या नाम था उन ठाकुर साहब का?
गोविंद सिंह जी, हरि सिंह जी,
गोविंद सिंह जी और हरि सिंह जी जो हुए, तो उनके टाइम ये रसोड़ा चलता था, मतलब हमेशा के लिए सबके लिए खुला रहता, मतलब कोई भी आए कितना भी अपने घर के लिए लेके जाए या खा के जाए, उसको उसकी शक्ल नहीं देखी जाती।
सबके लिए पूरे गांव में भी जी शक्ल नहीं देखी जाती थी।
और ये जो अंदर आपको ये दिखाई दे रहा है, ये अनाज रखने के नीचे गोदाम थे। ये देखिए पुराने ज़माने के अंदर किस तरह से अनाज रखा जाता था। छोटा सा दरवाज़ा है और इसके अंदर भर दिया जाता था। ये एक तरह से एयर टाइट होता था जिसके अंदर अनाज कभी ख़राब नहीं हो। मतलब यहीं से निकालो, इधर रसोड़े में सीधे इधर पिसो और खाना बना दो।
ये हमारे जब राजघराने के समय में उस समय सजा याफ्ता जो भी कैदी थे उनको ये सेंट्रल जेल यहाँ पे, और सातिर अपराधियों के लिए, सातिर अपराधियों के लिए काल कोठरी, तो ये काल कोठरी यहाँ पे इसके अंदर जो अंधेरे के अंदर इसको
ये सेंट्रल जेल थी यहाँ पे। तो आइए अं-, अंदर चलते हैं। हाँ हाँ, अच्छा ये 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 दिखाना जरा, ये ये गेट दिखाना।
ये देखिए रसोड़े के अंदर से ही एक ये गेट जाता है, ये काल कोठरी का है, जो खतरनाक अपराधी होते थे, जिनको सज़ा ज़्यादा होती थी, यानी गंभीर प्रकृति के अपराध करते थे, उनको यहाँ काल कोठरी के अंदर रखा जाता था। ये ज़मीन के अंदर एक तरह से बेसमेंट की तरह बनी हुई है और अंदर अंधेरा रहता था, ताकि इसीलिए इसको काल कोठरी कहा जाता था। तो ये काल कोठरी है और ये ऊपर जो बनी हुई है, ये जो साधारण कैदी होते थे, नॉर्मल कैदी उनके लिए होते थे। हम अंदर से भी आपको दिखाते हैं, आइए। तो ये देखिए, ये यहाँ पर ये सजा याफ्ता जो कैदी होते थे उनको रखते थे। अच्छा, अभी वर्तमान में ये क्या काम आ रही है?
ये कामदार जी का हमारे यहाँ पे कक्ष है, सारे हमारे राजघराने के सारा पोता वगैरह सारे ये जो हमारे कामदार जी यहाँ पे जो अनिल जी और जगदीश जी, इनकी भी करीबन चार पाँच ऑफिस बना दिए।
अच्छा अच्छा, हाँ, जब इनका ऑफिस बना दिया। तो देखिए, कभी यहाँ पे सजा याफ्ता कैदी रहते थे और आज इस गढ़ का जो पूरा काम काज संभालते हैं, जो पूरा मैनेजमेंट संभालते हैं, उन कामगार जी का यहाँ पर ऑफिस है।
ये गोविंद महल ठाकुर साहब गोविंद सिंह जी ने अपने कार्यकाल के दौरान यहाँ पे जितने भी सारे स्टेट के सारे आते थे राजा साहब, और उनके लिए सारी मेहमान नवाजी के लिए सारा guest house उन्होंने अपने गोविंद सिंह जी ने।
अच्छा अच्छा, मतलब ये guest house, guest house है। गोविंद सिंह जी ने गेस्ट हाउस बनाया है ये, तभी ये नीचे लिखा है पामणा बैठक,
हाँ, सबसे पहले नीचे पावना बैठक के रेजिडेंस वगैरह सब।
और ऊपर उनके रेजिडेंस, जो जिन्होंने रुकना होता था वो ऊपर रुकते थे और नीचे उनकी बैठक होती थी। और ये जो पोल है ये
ये बग्गी खाना, जब राजा साहब यहाँ से बग्गियाँ वगैरह सारी वो राजा साहब की यहीं से बग्गी बग्गी
ये बग्गी खाना, अच्छा, इसके अंदर बग्गियाँ रहती थी पहले। अच्छा अच्छा, और ये देखना कैमरा इधर घुमाना, ये ये क्या थे?
मोटर गैरेज गाड़ी
ये मोटर गैरेज था। ये जब गाड़ियाँ आ गई तब ये बाद में बना है, मतलब मोटर गैरेज। ये क्या घड़ी थी पुरानी, तो इसका अब क्या उपयोग कर रहे हैं?
हुक्म जी। वर्तमान तब से लेके आज तक इस परंपरा को बराबर कायम रखा जा रहा है। सारी आम पब्लिक को भी आज भी एक भी इस बारह बज गए, एक बज गए, दो बजे, वो अपनी घड़ी से नहीं,
तो इसमें क्या मतलब है, जैसे मान लीजिए दस बजे तो इस पर दस टंकारे लगाए जाएंगे, और क्या एक एक घंटे बाद लगाते हैं या कैसे लगाते हैं?
दस टंकर प्रत्येक एक एक घंटे बाद
नहीं, अभी जब ये टंकारे लगा रहे थे तो उसके बाद थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे भी लगाया तो वो
बारह बजे, यानी कि उस समय इनको सजा याफ्ता कैदी या जितने भी कर्मचारी थे ठिकाने के, तो उनको खाने का लंच का टाइम, उनको भोजन के लिए एक इंटीमेशन पीछे
अच्छा अच्छा, पिच पीछे छोटी सी पिच होती थी कि संकेत कि भाई ये खाने का टाइम हो गया तुम्हारा।
एक संकेत दिया जाता था खाने का टाइम।
ये गढ़ का मुख्य प्रांगण है जिसमें समय समय पर बने खूबसूरत महल दिखाई दे रहे हैं। ये तबेला है जहां रियासती काल में युद्ध के लिए घोड़े रखे जाते थे। इस तबेले में आज भी मारवाड़ी नस्ल के अच्छे घोड़े रखे जाते हैं, पर रियासती काल में यहाँ उनकी संख्या बहुतायत में होती थी।
ये जो बिल्डिंग है ये
ये दरी खाना, दरी खाना जो न्याय यहाँ से मतलब राजा साहब यहीं से सारा फरमान वगैरह यहाँ से और सारी सुनवाई वगैरह यहीं से सारा पे सेशन कोर्ट के यहाँ पे पावर थे, उनको सजा या सेशन कोर्ट के पावर थे।
दरी खाना, अच्छा, यहाँ सेशन कोर्ट के पावर थे।
जोधपुर दरबार की तरफ से या रायपुर को सेशन कोर्ट का पावर दे रखा था।
तो ये ज़रा दिखाइए हमें दरी खाना अंदर से।
ये देखिए, ये दरी खाना है। आप किसी भी किले में जाएंगे तो आपको दरी खाना एक ज़रूर मिलेगा। यहाँ पर दरी खाना के अंदर जो न्याय व्यवस्था होती थी, यहाँ के जो जो भी ठाकुर साहब होते थे वो यहाँ बैठते थे और वो लोगों का न्याय करते थे। तो आइए हम आपको दिखाते हैं अंदर से ये दरी खाना किस तरह से। ठाकुर साहब यहाँ विराजते थे, हैं?
जी।
तो उस टाइम तो ये सोफ़ा वगैरह नहीं होते थे रियासत काल।
हाँ नहीं, वो उस समय यहाँ ऊपर से फरमान वगैरह राजा साहब वहाँ ऊपर बैठते थे वहीं से, और ये इनके नीचे जितने भी मतलब सारे ऑफिसर्स वगैरह थे जो उनको मतलब उनको सारे डॉक्यूमेंट्री और सारा पूरा जो न्यायपालिका थी, न्यायपालिका इसमें सारे अलग अलग रूम से ये नीचे ऊपर से ऊपर से
अच्छा, राजा साहब वहाँ बैठते थे जो लोग फरियादी, हाँ हाँ, वो यहाँ बैठते थे। और ठाकुर साहब वहाँ उस उस जगह से बैठते थे, वहाँ से वो करते थे। और बाकी ये इधर ये सारा यहाँ से यदि यहाँ की जो ठकुरानियाँ होती थी वो न्याय वगैरह देखनी होती तो वो उधर से देख लेती थी।
जी।
एक्चुअल में क्या दरी खाना मैंने जहाँ भी देखा ना, तो दरी खाने में क्या होता है कि दो छत्ती होती है, इसको दो छत्ती बोलते हैं।
कुंवर कुंवर वगैरह जो है। दी
तो मतलब एक छत और ये इसकी तो हाइट होगी और ये साइड में डबल होती है, जैसे आजकल डुप्लेक्स जो बनते हैं उनके अंदर होता है। तो ये सामने वो बैठ के ठाकुर साहब बैठ के न्याय करने के लिए, दरबार लगाने के लिए, और दरबार की और न्याय प्रक्रिया की जो कार्रवाई होती थी वो देखने के लिए ये देखिए, ये यहाँ की जो ठकुरानियाँ होती थी वो यहाँ की क्या न्याय व्यवस्था हो रही है, क्या फैसले होंगे, उस पर नज़र रखने के लिए ये जो आपको ये दिखाई दे रहे हैं खिड़कियाँ, इधर पर्दे लगे होते थे और पर्दे के पीछे से खड़ी होकर के वो यहाँ की पूरी न्यायिक प्रक्रिया देखा करती थी। और ये ये क्या है, ये इनके बारे में बताएंगे ज़रा?
जहाँ मेहमानों को आ, ये उनके जो उस समय बराबर के राजघरानों के इनके बराबर आते थे, तो उनके लिए ये जब उनको ये जो पुरानी
हाँ हाँ हाँ, वो हुक्का, हाँ हाँ, अच्छा ये हुक्का था, यहाँ से पाइप लगती थी, यहाँ से पाइप लगती थी और ये यहाँ पे तंबाकू भरी होती थी।
हुक्का हुक्का पानी वाली ये ये ऐसे पाइप लगती थी, तो इसको डायरेक्ट तंबाकू वगैरह, ये वो अपना पीक दान वाला, पीक दान वाला जो सिल्वर आज भी चांदी से मतलब ऊपर सिल्वर गुलाब जल वगैरह ये अपने
और ये चीज़, अच्छा ये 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 पीकदान था और ये शायद वो गुलाब जल छिड़कने के लिए। और ये जो दूसरा ये नीचे ये पान का है, ये पानदानी है।
पान का है, इसमें जो अलग अलग
और ये क्या, ये चांदी के बने में, ये बाजोट पूरा चांदी का बना हुआ है और ये उसी ज़माने के हैं।
चांदी के पार्ट है।
ये देखिए पुराने ज़माने का जो हुक्का था, ये पूरा हुक्का है।
जोधपुर दरबार में जब भी शादी होती थी तो यहाँ से ढाई सौ चांदी के थाल और गिलासे और कटोरी इसी रायपुर राजघराने से ही जोधपुर में यहाँ से जाती थी।
हाँ हाँ, ये देखिए ये पुराने ज़माने की की चीज़ें जो है, ये देखिए इधर सामने से दिखाओ ज़रा। ये देखिए ये ये मतलब किस काम के हैं ये?
ये अपने भोजन के बाद में जो सौंफ वगैरह उसमें जो इसमें जो इसमें जी,
अच्छा अच्छा अच्छा, उसमें सौंफ वगैरह हो गई है। ये देखिए क्या शानदार है, किसी को सुपारी है, सौंफ देना है, इलायची देनी है, तो ये उसके लिए हो गया। ये ये बर्तन उस ज़माने का है अनवार करने के लिए। और ये
ये वो अपना अमल वगैरह पानी वगैरह जो
ये जो ये देखिए ये जो बर्तन आपको ये ये जो दिखाई दे रहा है आर्टिकल, ये है अफीम के लिए। यहाँ इसको अमल बोलते हैं।
और पहले आपको पता है कि अमल का नशा काफ़ी होता था, तो ये अफीम आरोगने के लिए यहाँ करने के लिए आरोगना बोलते हैं।
मान
तो ये यहाँ पे इसके अंदर अफीम भरी जाती थी, शायद इनके अंदर अफीम भरी जाती थी, ये छन के इनमें आती थी और इससे फिर पिया जाता था आगे।
जी।
ये है, ये इससे किसी को भी जो सर्व की जाती थी अफीम, तो इसके अंदर की जाती थी। पहले ये भरे होते थे, ये नीचे बूंद बूंद करके छन के इसके अंदर डलती थी और उसके बाद पिए जाते थे। ये देखिए एक ये बड़ा पात्र भी है, ताकि ये कई लोगों को ये बांट दिया जाए। ये बड़ा पात्र है और
इसमें से ये जो अपना ये है, इसमें से ये इसमें से निकलती है और पुराना एंटीक वाला
छोटे छोटे पात्र हैं। हाँ हाँ, ये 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 देखिए, ये जिसके अंदर जो छेद किया हुआ है, इस छेद से निकल करके और यहाँ से यहाँ से आगे से ये निकलती थी। और ये इसका जो लेने का तरीका ये इस तरह से इस तरह से दी जाती थी। सामने वाला दोनों हाथ ऊपर नीचे करके करता था, इस तरह से ये अफीम दी जाती थी। तो ये अफीम की मनोहार करने के लिए ये देखिए, ये पूरा का पूरा ये एक आर्टिकल ये बना हुआ है अफीम के मनोहार के लिए। ये देखिए, ये फिल्मों के अंदर भी आपने देखा होगा कि जब राजा की सवारी निकलती है फिल्मों में भी, तो उनके पीछे ये इस तरीके से ये पकड़ करके आगे पीछे चलने वाले होते हैं, इसको छड़ी बोलते हैं।
छड़ी।
और जो इसको पकड़ के जो चलता है उसको छड़ीदार बोलते हैं। तो क्या ये ऐसे पकड़ी जाती थी?
ऐसे पकड़ी जाती थी।
ये आप पकड़ के दिखाइए ज़रा।
जी सर,
ये देखिए कि ये ओम प्रकाश जी दिखाएंगे, ये इस तरह से ये पोजीशन होती,
ये इनके साथ में ऐसे जो छड़ीदार रहते थे वो इनकी इनकी पोजीशन इनके
ये रहती थी पोजीशन। तो ये सोने की है और बाकी ये जो जो बनी हुई है ये सिल्वर और चांदी की है।
सोने की, ये सिल्वर चांदी की,
तो ये यहाँ के जो ठाकुर साहब थे, तो उनके जो चौबदार थे वो ये छड़ियाँ लेकर के, हाँ वो एक तरह से अंगरक्षक हो गए और ये उनका हथियार हो गया है ना।
अंगरक्षक के रूप में उनके, और वो उनके और इनका ये वो
तो ये सारे के सारे आर्थिक थे।
ये एक ये सोने वाला और वो सिल्वर वाले चांदी के
अच्छा अच्छा, ये ये चंवर हो गए ऊपर।
चंवर हो गए।
हाँ हाँ,
ये चंवर है। राजा साहब यहाँ पे जब भी न्याय वगैरह यहाँ पे करते थे या उनकी सवारी वगैरह
ये हाँ चंवर हो गया एक तरह से। ये हाँ, पंखा के हवा चंवर भी ढुलाया जाता था पहले, पंखों से पहले ये चंवर ही थे, तो ये चंवर ढुलाए जाते थे। ये ये सोने का है और वो दूसरा जो है उधर
सोने का, वो सिल्वर अपने चांदी के वो ये सारे
ये चांदी का है।
चांदी।
ये गुलदस्ता है पुराने ज़माने का, 1917 के अंदर ये बना हुआ है। और ये गुलदस्ता रखने के लिए, सजावट के लिए, इसके अंदर देखिए यहाँ पे कोई गुलदस्ता या फूल वगैरह रख दीजिए तो ये गुलदस्ता बन जाता था। ये सजावट के लिए है।
और ये देखिए पुराने ज़माने का कलात्मक ताला।
तो ओम प्रकाश जी, ये जनाना ड्यूटी है, क्यों ये लिखा हुआ है आपने जनाना ड्यूटी।
जनाना टूटी जनाना टूटी
तो एक बात बताओ कि ये यहाँ पे जैसे ठकुरानी तो एक होती थी या एक दो कंवरानी हो गई या उनकी फिर जो नौकर चाकर हो गई, तो ये इतना बड़ा जो बनाया हुआ है ये जनाने डोडी, ये किस हिसाब से?
जी। जी। ये बहत्तर गांव की रियासत रायपुर ठिकाने की थी।
अच्छा अच्छा, बेहतर गाँव की।
बहत्तर गांव के, तो बहत्तर गांव के जो अधीनस्थ जो ठाकुर थे, ठकुरानी जो यहाँ पे पधारते थे, तो उनके लिए भी अलग अलग जब भी ठिकाने में रायपुर में कार्यक्रम, सामाजिक कार्यक्रम होगा तो उनको अलग अलग रूम्स वगैरह सारे, और वो सारा महिलाओं का जो रानियों का सारा कार्यक्रम है वो जो अंदर होता था।
हाँ। हम्म हम्म हम्म। मतलब ये जो जनाने ड्यूटी सिर्फ यहाँ की ठकुरानियों के लिए नहीं होती थी, इनके नीचे जो जितने बेहतर गांव थे उनकी जो ठकुरानी आती थी उनके लिए एक तरह का ये गेस्ट हाउस था रुकने का, उनके रुकने के लिए ये यहाँ पे वो जितने दिन रुकना होता था उन्होंने यहाँ रुकती थी और सारी महिलाएं अंदर जो नाचना गाना अपना उन्होंने जो भी कार्यक्रम करना होता था, मिलना जुलना, वो सारा होता था अंदर है।
जी। जी। गेस्ट हाउस जी। जी।
आइए अंदर से देखते हैं। अब ये देखिए जिस दरवाजे से हम घुसे हैं तो ये अंदर से एकदम बंद है। ये दरवाज़ा भी हो सकता है कोई बाद में बना हो, लेकिन ये पूरी दीवार होती थी ताकि यहाँ पे भी कोई सीधा नहीं घुसे, एक प्राइवेसी प्राइवेसी भी रहे और सुरक्षा भी रहे।
ये महिलाओं की जो
और ये देखिए यहाँ पे ये टन दे दिया गया है और ये देखिए ये टन देने के बाद में और फिर आगे आइए देख,
ये सबसे मतलब ये इस ठिकाने की कि लकड़ी के पे ये आज भी मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी अठारह सौ जब का ये लकड़ी आपका जो आज भी इसके ऊपर सारे महल पूरा।
हाँ ये ये देखिए ये जो टेक्नोलॉजी है ये मारवाड़ के अंदर ही थी, ये और कहीं नहीं थी। और हमारे शेखावाटी के अंदर बिसाऊ में और मैं देखिए गुजरात का तो अलग है, हमारे शेखावाटी में एक तो बिसाऊ का गढ़ है और दूसरा महनसर का, उसके अंदर दो महल बने हुए हैं।
बिसाऊ और गुजरात में भी बिसाऊ जी।
उनकी छत जो है ये ये पूरी की पूरी ये लकड़ी की छत है उनकी। और वो मैं बताऊं कैसे कि पोकरण के सवाई सिंह जी जोधपुर से निष्कासित थे, तो उनको वहाँ महनसर वालों ने और बिसाऊ वालों ने शरण दी थी, तो वो वहाँ रहे ना, तो उन्होंने जब शरण दी तो उन्होंने एज ए गिफ्ट कि मैं यहाँ कुछ बनवा के जाऊँ, तो वो मारवाड़ के कारीगर लेके गए और उन्होंने ये जो बहुत ही खूबसूरत, मतलब ये तो उन महलों की कारीगरी के आगे कुछ भी नहीं है, उन्होंने पूरे ये टोडे वोडे जैसे पत्थर के लगे ना, उन्होंने पूरे लकड़ी के बना करके वो पूरे महल बनाए हुए हैं।
जी। जी। कारीगरी। जो आज भी मतलब शीशम शीशम जी।
दो दोनों बिसाऊ और हाँ हाँ ये देखिए ये कितनी पुरानी लकड़ी, अठारह सौ कितनी की,
अठारह सौ तीस के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी का जो अपना कलकत्ता के अंदर ब्रिज बना था, उसके टाइम की मतलब ये सारी लकड़ी है, कम से कम ढाई सौ वर्ष पुरानी है इनको।
हाँ हाँ ये लकड़ी है। और देखिए उस ज़माने की हाँ।
आज भी मतलब ये बराबर।
तो ये देखिए ये जो टेक्नोलॉजी है ये, ये मारवाड़ के अंदर ही है, मैंने कई गढ़ों में देखी है। पीछे मैं संतवास गया तो वहाँ भी ये बनी हुई थी। ये देखिए इसके अंदर कार्विंग भी की हुई है, ये हाथ से की हुई है और ये पूरी की पूरी छत लकड़ी की है। मैंने कई गढ़ों के अंदर देखी है ये लकड़ी की छतें। और ये बीम तो अक्सर जो सेठों की पुरानी हवेलियाँ हैं उनके अंदर भी जो ये गाटर लगे हुए हैं, बीम लगे हुए हैं, लकड़ी के ही होते हैं, जो आज सौ सौ दो दो सौ साल पहले के लगे हुए, उनका कुछ भी नहीं बिगड़ा। लोहा आज का नहीं चल सकता, लेकिन ये लकड़ी उस ज़माने की आज भी चली हुई है।
जनाना डोडी में पूजा अर्चना के लिए ठाकुर जी का मंदिर बना है।
ये अपने नौ ग्रह और नौ दिशाओं का इसमें जो पिरामिड है, ये जो पुराने है, आज से ये भी करीबन तीन सौ, ढाई सौ, तीन सौ साल पुराना है। तो इसमें पूजा में यहाँ पे किले में यहाँ पे विद्यमान है, जो पूजा में अपनी इसमें स्थापित कर रखा है। ये सूर्य यंत्र है जो मारवाड़ के अंदर रायपुर किले में ही है, या उदयपुर रियासत महाराजा साहब के पास में, और या raipur thikana में ये सात धातु का, ये इसमें सप्त धातु का सारा पूरा
ये ठाकुर जी के मंदिर में।
ठाकुर जी के मंदिर में आज भी यहाँ पे किले में विद्यमान है। ये करीबन इसको दो सौ ढाई सौ साल वर्ष पुराने ये ग्लास दर्पण है, जो हमारे रानी साहिबा जब भी इसको मतलब वो सारी खेत, तो ये राउंडिंग वगैरह जो पुराना ये सब कार्य में ये सारा पुराना वो आज भी चार सौ तिरपन वर्ष पुराना किला जो आज भी मतलब इसके रख रखाव या है नहीं उसमें के अंदर ये बाईसवीं पीढ़ी है यहाँ पे।
तो ये थे raipur garh के अंदरूनी दृश्य। raipur thikana के शासकों का इतिहास बहुत ही गौरवशाली रहा है, जिसके वीडियोज हम समय समय पर आपके सामने लाते रहेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय राजपूताना।